हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सभी। देखिए, डीयू की तरफ से एक लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रहा है जो कि सभी स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, चाहे वो सोल में पढ़ता हो, रेगुलर में पढ़ता हो या Ncweb में पढ़ता हो। अपडेट ये है कि जो आपका academic calendar है 2023 का, वो फाइनली रिलीज कर दिया गया है। अब बात रही academic calendar क्या होता है। देखिए, academic calendar Delhi University के द्वारा रिलीज़ किया जाता है, जिसको सोल को, Ncweb को, रेगुलर को, तीनों को ही मानना पड़ता है। अब बात रही इसमें क्या चीज़ें मेंशन होती है, इसमें ये चीज़ें मेंशन होती है जो आपका अपकमिंग सेमेस्टर आने वाला है उसमें कब से सेमेस्टर आपका स्टार्ट होगा, आपकी एग्ज़ाम डेट क्या रहेगी और आपको जो सेमेस्टर ब्रेक है वो कितने महीने का मिलेगा। सबके आपको मंथ्स इसमें मेंशन होते हैं कि आपका अपकमिंग आने वाला जो सेमेस्टर है वो कब से स्टार्ट होगा। तो इसी के ऊपर आज की वीडियो होने वाली है जो कि सभी सेमेस्टर के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इसमें खासकर सभी सेमेस्टर के बारे में बता रखा है। फर्स्ट सेमेस्टर जो न्यू एडमिशन वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी, और जो थर्ड सेमेस्टर जो अपना सेकंड सेमेस्टर के अपने एग्जाम दे रहे हैं उनका थर्ड सेमेस्टर का अभी से बता दिया गया है, और फिफ्थ सेमेस्टर जो फोर्थ सेमेस्टर के अपने एग्जाम दे चुके हैं उन सब के लिए फिफ्थ सेमेस्टर के बारे में अपडेट है, और सेवन्थ सेमेस्टर जो कि अपना सिक्स सेमेस्टर का एग्जाम दे चुके हैं उनके लिए सेवन्थ सेमेस्टर का अपडेट है। अब बात है सेवन्थ सेमेस्टर का अपडेट क्यों दे रखा है जबकि छः सेमेस्टर होते हैं। देखिए, ड्यू ने दो साल पहले ही आपका जो फोर ईयर का प्रोग्राम है वो लॉन्च किया था। उसमें क्या होता है, आपका तीन साल में तो छः सेमेस्टर होते हैं, पर चार साल जैसे स्टार्ट होता है आपका सातवां और आठवां सेमेस्टर लग जाता है। अब ये स्टूडेंट जिन्होंने ऑप्ट किया होगा फोर ईयर प्रोग्राम, ये उनके लिए होने वाला है, तो बाकी स्टूडेंट्स को पैनिक लेने की जरूरत नहीं है। ये सेवन सेमेस्टर और एट सेमेस्टर क्या होता है इसको आपसे कोई लेना देना नहीं है। आपके छः सेमेस्टर तीन साल के, तो आपको वही देखना है। तो चलिए फिर वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करते हुए और वीडियो को लाइक करते हुए जुड़ जाएगा। डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, उसे भी जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। देख सकते हैं सेमेस्टर ब्रेक आपको दे रखा है ऊपर। बाकी जो आपका academic calendar है जो आपको मेन दे रखा है वो ये है, first semester, third semester, fifth semester, seventh semester. अब ये फर्स्ट सेमेस्टर कौन है जिन्होंने अपना न्यू एडमिशन कराया है, ये वो वाले स्टूडेंट्स हैं जो फर्स्ट सेमेस्टर के हैं। ये बात आपको समझ में आ गई। अब बात रही थर्ड सेमेस्टर कौन से है, जो अपना सेकंड सेमेस्टर का एग्जाम देंगे जुलाई अगस्त में, उनके लिए थर्ड सेमेस्टर की बात हो रही है। फिफ्थ सेमेस्टर कौन है, जो अपना फोर्थ सेमेस्टर का मई जून में एग्जाम दे चुके हैं, ये उन फिफ्थ सेमेस्टर स्टूडेंट्स की बात हो रही है। सेवन सेमेस्टर कौन है, जो अपना सिक्स सेमेस्टर का एग्जाम दे चुके हैं, वो वाले सेवन सेमेस्टर की यहाँ पे बात हो रही है। अब बात है यहाँ पे क्लासेस क्या दे रखी है। सोलह अगस्त से आपकी क्लासेस स्टार्ट की जाएगी। जो आपका प्रैक्टिकल एग्जाम असाइनमेंट है वो आपके दिसंबर के बीच में होने वाला है, और जो आपका थ्योरी एग्जामिनेशन है, जो आपके मेन एग्जाम है सोल वाले स्टूडेंट्स, वो आपके दिसंबर टू जनवरी के बीच में होने वाला है। ये बात आपको समझ में आ गई। मैंने कौन कौन से सेमेस्टर की बात की, इस वीडियो को थोड़ा पीछे करके समझ लीजिएगा, वो मैंने अच्छे से क्लियर कर दिया है। और आपका जो ब्रेक है वो एक जनवरी तक आपको ब्रेक दिया जाएगा। ये बात आपको समझ में आ गई। अब आते हैं अगले semester second, fourth, six, eight. ये कौन सा है? सेकंड सेमेस्टर कौन है, जो आप न्यू एडमिशन लेंगे उनके सेमेस्टर की बात हो रही है। फोर्थ सेमेस्टर कौन है, जिनका भी सेकंड सेमेस्टर के एग्जाम है उनका फोर्थ सेमेस्टर की यहाँ बात हो रही है। सिक्स सेमेस्टर कौन है, जो अपना फोर्थ सेमेस्टर के एग्जाम दे चुके हैं, वो यहाँ पे सिक्स सेमेस्टर की बात हो रही है।
एट्थ सेमेस्टर वाले स्टूडेंट है जो अपना सिक्स सेमेस्टर का एग्जाम दे चुके हैं और यहाँ पे उन एट्थ सेमेस्टर वाले स्टूडेंट्स की बात हो रही है। बाकी मैंने आपको बता दिया फोर ईयर प्रोग्राम वाले हैं, सिक्स सेवन्थ और एट्थ सेमेस्टर वाले। इनका कब से स्टार्ट है? क्लासेस इनकी जनवरी में स्टार्ट की जाएगी। इनको ब्रेक दिया जाएगा मार्च में, तो ये मान के चलिए आपका अप्रैल से आपका सोल वालों का सेमेस्टर स्टार्ट हो जाएगा। आपके जो क्या कहते हैं रजिस्ट्रेशन वगैरह यहाँ पे स्टार्ट हो जाएंगे आपके फोर्थ एंड सिक्स सेमेस्टर के। आपके जो प्रैक्टिकल एग्जाम है, असाइनमेंट है, वो आपके अप्रैल टू मई के बीच में हो जाएंगे असाइनमेंट वगैरह। और आपकी जो थ्योरी एग्जामिनेशन है फिर से मई, आपने पिछले साल भी मई जून में एग्जाम दिए, इसी साल की बात कर रहा हूँ 2023 में, वो ही आपके 2023 में मई जून में एग्जाम होने वाला है। बाकी उसके बाद समर वैकेशन दिया जाएगा मई से जुलाई के बीच में। आप सबको पता है दो से तीन महीने का गैप दिया जाता है सोल वाले स्टूडेंट्स को ज़्यादातर। बाकी ये तो मैंने आपको समझा दिया है। आपके जो एग्ज़ाम है फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ और सेवन्थ सेमेस्टर के, वो दिसंबर टू जनवरी के बीच में होंगे और जो अगले सेम की बात होगी वो आपके मई टू जून के बीच में होंगे। अगर आपको एक परसेंट भी डाउट है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। तो चलिए वीडियो को ही खत्म।